हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल में हम कुछ एशियन ड्रामास के बारे में बात करेंगे, जैसे कि स्टोरी क्या है, कास्ट के बारे में और आप इस ड्रामा को कहाँ देख सकते हैं। इसलिए वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक देखिए। तो आज हम जिस ड्रामा के बारे में बात करेंगे वो एक वेबटून के ऊपर बेस्ड है। हमारे देश में यूजुअली जो कॉमिक्स बनते हैं वो बच्चों के लिए बनता है, बट जापान और कोरिया जैसे कंट्रीज़ में मैंने देखा है कि हर एज ग्रुप के लिए कॉमिक्स बनाया जाता है, जिसे वो मांगा या मानवा बोलते हैं। और ये मांगा या मानवा बहुत ही इंटरेस्टिंग होते हैं। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, मैंने कुछ पढ़े हैं। अगर आपने भी ऐसा कोई मांगा या मानवा पढ़ा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। तो आज हम जिस ड्रामा के बारे में डिस्कस करेंगे उसका नाम ट्रू ब्यूटी है। ये काफ़ी पॉपुलर ड्रामा है और इस ड्रामा में टोटल 16 एपिसोड्स हैं। तो इस ड्रामा के स्टार्टिंग में हम मिलते हैं इम जुग्योंग नाम की एक लड़की से, जो कि योंगपा हाई स्कूल की एक स्टूडेंट है। तो जुग्योंग जो है वो अपने लुक्स को लेकर काफ़ी कॉन्शियस है और हम देखते हैं कि वो स्कूल में काफ़ी बुली भी होती है अपने लुक्स के लिए। हम देखते हैं कि जुग्योंग की जो फैमिली है उसमें उसकी मॉम, डैड, दीदी और छोटा भाई है। उसकी मॉम पैंडोरा नाम की एक ब्यूटी शॉप चलाती है। हम देखते हैं कि जुग्योंग और सुहो पहली बार एक बिल्डिंग के छत पे मिलते हैं। तो एक दिन जुग्योंग को उसके स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स ने बहुत ज़्यादा बुली किया था और वो काफ़ी हर्ट हो गई थी इसके लिए। तो वो एक बिल्डिंग के छत पर जाती है और वहाँ से नीचे पूरा शहर को देखती है। तभी वहाँ सुहो आ जाता है। वो सोचता है कि शायद ये लड़की जो है वो सुसाइड करने आई है यहाँ पर, और इसीलिए वो उसको वहाँ से खींचकर नीचे ले आता है। सुहो एक टैक्सी पकड़ के उसे घर भेज देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि जुग्योंग के जो डैड है इम जे पिल, उन्होंने एक फ्रॉड जगह पर पैसा इन्वेस्ट किया है और वो पैसा जो है वो पूरा गवा बैठे हैं। इस कारण पूरे फैमिली को अपना अपार्टमेंट छोड़ के अपने पुराने घर में शिफ्ट होना पड़ा है। यहाँ आके जुग्योंग धीरे धीरे मेकअप परचेज करने लगती है और उसे यूज़ करना भी सीख जाती है।
जुग्योंग और उसका भाई जूयोंग सेबम हाई स्कूल में एडमिशन लेते हैं। तो पहले दिन जब जुग्योंग स्कूल जाती है मेकअप करके तो सभी स्टूडेंट्स उसे देखकर सरप्राइज़ हो जाते हैं क्योंकि वो बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। सुहो भी इसी स्कूल का एक स्टूडेंट है, जो कि बहुत सीरियस है। वो पढ़ाई में तो काफ़ी अच्छा है, बट बिल्कुल भी फ्रेंडली नहीं है। जुग्योंग अपने क्लास में काफ़ी फ्रेंड्स बना लेती है, बट सुआ और सूजन जो है उसके सबसे क्लोजेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं। इनिशियली जो है सुओ जुग्योंग को पहचान नहीं पाता है, क्योंकि उसने लास्ट टाइम जब उसे देखा था तब वो मेकअप के बगैर देखा था। हम जुग्योंग के होमरूम टीचर जूनू को भी देखते हैं, जो बहुत ही अच्छे और हेल्पफुल है। जुग्योंग के घर के पास प्रिंस कॉमिक्स नाम का एक कॉमिक बुक स्टोर है, जहां जुग्योंग और सुहो बहुत ही फ्रीक्वेंटली मिलते हैं, कभी एक्सीडेंटली और कभी पर्पसली। जुग्योंग की जो दीदी है ही क्योंग, वो एक दिन स्कूल के बाहर जूनू को देख लेती है और वो उसे पसंद करने लगती है। मीनवाइल एक दिन जुग्योंग घर वापस आते समय सोजुन से टकरा जाती है। उसे लगता है कि सोजुन एक गुंडा है, वो उसे देखकर घबरा जाती है और गलती से उसका हेलमेट लेकर भाग जाती है। दोनों का जो फर्स्ट इम्प्रेशन रहता है एक दूसरे के बारे में, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहता है। हम देखते हैं कि सोजुन जो है वो जुग्योंग के ही क्लास में पढ़ता है। स्कूल में सुहो और सोजुन दोनों ही बहुत ही पॉपुलर स्टूडेंट्स हैं, बट दोनों जो है वो एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। सोजुन जुग्योंग को बार बार बोलता है ताकि उसका हेलमेट जो है वो वापस कर दे, बट जुग्योंग का जो भाई है जुयोंग, वो एक सेकेंड हैंड वेबसाइट में उसे बेच देता है, तो वो इमीडिएटली तो वो वापस नहीं कर पाती है, बट लेटर ऑन हम देखते हैं कि वो जो हेलमेट है वो वापस कर देती है। सुहो को एक दिन जुग्योंग की जो आइडेंटिटी है वो पता चल जाता है, तो सुहो उसे कंटिन्यूसली ब्लैकमेल करने लगता है और उससे काफ़ी सारे काम भी करवाता है। बट फाइनली हम देखते हैं एक दिन जुग्योंग उसके सामने रोने लगती है, जिसको देखकर उसे बहुत बुरा लगता है। वो जुग्योंग से माफ़ी मांग लेता है और दोनों के बीच अच्छी दोस्ती हो जाती है। जुग्योंग जो है गोन नाम की एक लड़की को हेल्प करती है, जो कि अपने सिंगिंग ग्रुप मेंबर्स के द्वारा काफ़ी बुली होती है।
लेटर ऑन हम देखते हैं कि गोउन जो है, वो सोजुन की छोटी बहन है। जुग्योंग का भाई जूयोंग गोउन को काफ़ी पसंद करने लगता है उसका गाना सुनने के बाद। एक दिन स्कूल फेस्टिवल के समय सुहो जुग्योंग को काफ़ी भला बुरा बोल देता है, जिससे वो बहुत हर्ट हो जाती है। हम देखते हैं कि सुहो काफ़ी स्ट्रेस में है, क्योंकि सोजुन उसे बार बार ये बोलता है कि सेयन की मौत उसी की वजह से हुआ है। हम ये भी देखते हैं कि एक टाइम पर सुहो, सोजुन और सेयन ये तीनों बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स थे। सुहो का जो अपने डैड जू ह्योन के साथ रिलेशन है, वो भी अच्छा नहीं है। जू ह्योन जो है, वो एक फ़ेमस एक्टर भी है और मूव एंटरटेनमेंट नाम की एक कंपनी की सीईओ भी है। हम देखते हैं कि जुग्योंग की दीदी ही क्योंग भी मूव एंटरटेनमेंट में काम करती है। स्कूल फेस्टिवल में सुहो कुछ लड़कों को सेयन का एक गाना गाते हुए सुन लेता है, जिसको सुनकर सुहो बहुत अपसेट हो जाता है। वो एक बिल्डिंग के रूफ में जाकर रोने लगता है। जुग्योंग वहाँ आ पहुँचती है और उसे कंसोल करती है। ये वही बिल्डिंग है जहाँ सुहो और जुग्योंग पहली बार मिले थे। सुहो उसे बताता है कि सेयन इसी बिल्डिंग से सुसाइड किया था। क्लास के पेरेंट टीचर मीटिंग में जुक्योंग की मॉम ह्यूनसुक सुहो और उसके डैड से मिलते हैं। ह्यूनसुक जो है वो सुहो के डैड के बहुत बड़े फ़ैन हैं। ह्यूनसुक जूनू का आईब्राउ कंडीशन देखकर उसे बोलती है ताकि वो उसके ब्यूटी शॉप में एक बार आए। एक दिन सुहो जुक्योंग को उसके बुलिस से बचाता है और दोनों में फिर से फ्रेंडशिप हो जाती है। सोजुन भी धीरे धीरे जुक्योंग को पसंद करने लगता है। मीनवाइल हम देखते हैं कि जूनू और ही क्योंग एक दूसरे को, को काफ़ी पसंद करने लगते हैं। सुहो और सोजुन जुक्योंग को कितना पसंद करते थे ये हम मल्टीपल इंस्टेंसेस में देखते हैं। दोनों जुग्योंग को बचाते हैं जब कुछ स्टूडेंट गुंडे उसे किडनैप कर ले जाते हैं। और जब popular baseball player Ryu Hyung Jin उसे ज़्यादा अटेंशन देता है, तब हम देखते हैं कि दोनों ही बहुत जेलस हो जाते हैं। मीनवाइल एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से जुक्योंग को लगता है कि सुहो और सुजिन एक दूसरे को डेट कर रहे हैं।
जब पूरा क्लास एक स्कूल ट्रिप में जाते हैं तो जुक्योंग इनिशियली सुहो को इग्नोर करती है, बट सोजुन के साथ काफ़ी फ्रेंडली रहती है। पर सुहो जो है वो मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर करता है और जुक्योंग को समझाता है कि वो जुग्योंग को ही पसंद करता है और उसे एक चेन पहना देता है। ये जानकर सोजुन जो है वो हर्ट हो जाता है। स्कूल ट्रिप के दौरान सूजिन जुक्योंग का जो असली चेहरा है, यानी कि मेकअप के बगैर जो चेहरा है, वो देख लेती है। सुहो सबको बताना चाहता है कि वो जुक्योंग को डेट कर रहा है, बट जुक्योंग जो है इसके लिए मना कर देती है। मीनवाइल स्कूल से सभी को एक future career field survey form दिया जाता है, जहां उनको लिखना है कि वो फ्यूचर में क्या करना चाहते हैं। जुक्योंग इनिशियली काफ़ी कंफ्यूज रहती है, बट फिर वो लिखती है कि वो हानकुक यूनिवर्सिटी में जो मेकअप मेजर है वो बन बनना चाहती है। जुग्योंग एक पार्ट टाइम जॉब ढूंढने लगती है ताकि मेकअप क्लासेस के लिए रजिस्टर कर पाए, क्योंकि उसकी मॉम जो है इसके अगेंस्ट थी। सोजुन उसे एक कैफ़े में जॉब दिलवाता है जहां वो खुद भी काम करता है। मीनवाइल एक दिन सुजिन देख लेती है वो चेन जो सुहो ने जुग्योंग को पहनाया था। ये चेन जो है सुजिन सुहो के पास देखी थी स्कूल ट्रिप के समय, तो ये देखकर वो थोड़ा अपसेट हो जाती है। जब जुग्योंग सुजिन को बताने की कोशिश करती है कि वो और सुहो डेट कर रहे हैं, तब सुजिन उसे बताती है कि वो सुहो को पसंद करती है। अब जुग्योंग जो है वो काफ़ी कंफ्यूज हो जाती है क्योंकि वो समझ नहीं पाती है कि वो प्यार को चुने या फ्रेंडशिप को। इस समय सोजुन उसे काफ़ी सपोर्ट करता है। सुजिन जुक्योंग और सुहो के बीच में बार बार प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है, जिससे सुहो और जुक्योंग दोनों ही बहुत हर्ट होते हैं। उसी तरफ क्लास को ये लगता है कि जुग्योंग जो है वो सोजुन को डेट कर रही है। सुहो चाहता है कि सबको बताए कि वो और जुग्योंग डेट कर रहे थे, बट जुग्योंग जो है इससे रिफ्यूज़ कर देती है। सुहो उसे ये भी बोलता है ताकि वो पार्ट टाइम जॉब छोड़ दे, क्योंकि उसे वहाँ पर सोजुन के साथ काम करना पड़ता है, बट इससे जुक्योंग जो है रिफ्यूज़ कर देती है।
मीनवाइल मूव एंटरटेनमेंट सेयन का एक गाना किसी और के नाम से रिलीज़ करने वाले हैं, ये हम देखते हैं। इसी को लेकर जूह्योन और ही क्योंग के बीच एक आर्ग्यूमेंट हो जाता है। सुहो भी ये सुन लेता है। उसी दिन हम देखते हैं कि सुहो और सोजुन का एक एक्सीडेंट हो जाता है और दोनों ही हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं। हम ये भी देखते हैं कि जूह्योन जो है वो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल नहीं थे सोयोन के सुसाइड के पीछे। हॉस्पिटल में रहने के समय सुहो और सोजुन के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थे वो धीरे धीरे क्लियर हो जाते हैं। एक दिन सुहो और जुक्योंग को सुजिन हॉस्पिटल में एक साथ देख लेती है और वो बहुत ही गुस्सा हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि योंगपा हाई स्कूल की एक और स्टूडेंट हियमिन सेबोम हाई में ज्वाइन करती है। सुजिन हियमिन को बार बार यूज़ करती है जुक्योंग को अनकंफर्टेबल फील करवाने में। हियमिन जुक्योंग को पहचान जाती है, बट जुक्योंग उसे बोलती है ताकि वो ये बात किसी को ना बताए। जुक्योंग को स्कूल का मॉडल सिलेक्ट किया जाता है और उसके पिक्चर्स जो है वो लिए जाते हैं। ये पिक्चर्स स्कूल के अंदर और स्कूल के बाहर डिस्प्ले में दिखाया जाता है। सूजिन योंगपा हाई स्कूल्स की एक बुली सेमी से जुग्योंग के पुराने जो पिक्चर्स है वो मंगवा लेती है। सेमी ये पिक्चर्स सुजिन को भेज देती है। सूजिन सुहो को बोलती है ताकि वो जुक्योंग के साथ ब्रेकअप कर ले, बट सुहो जो है इससे मना कर देता है और वहाँ से चला आता है। इसके बाद हम देखते हैं कि स्कूल के वेबसाइट के एक अनोनिमस बोर्ड में जुग्योंग का एक पुराना वीडियो अपलोड हुआ है जहाँ पर वो दूसरे स्टूडेंट्स के द्वारा बुली हो रही है। सेबोम हाई के सभी स्टूडेंट्स जुग्योंग के बारे में काफ़ी उल्टा सीधा बोलने लगते हैं और सभी उस पर हंसते हैं। जुग्योंग स्कूल के स्टूडेंट्स का बिहेवियर देखकर स्कूल से भाग जाती है और कुछ दिनों तक वो क्लासेस मिस कर देती है। सुहो उससे कंटिन्यूसली कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, बट जुग्योंग उससे बात नहीं करती है। मीनवाइल एक दिन हम देखते हैं कि जुग्योंग के जो होमरूम टीचर है जुनू, वो जुग्योंग की मम्मी को स्कूल में बुलाता है और उनको सब कुछ बता देता है। जुक्योंग सूजिन के घर जाती है उससे मिलने और उससे पूछती है कि ये सारा कुछ उसी ने किया है कि नहीं। सूजिन बोलती है कि ये उसी ने किया है।
मीनवाइल जुक्योंग की मॉम जब घर आती है तो वो बहुत ही रोती है ये सारा कुछ सुनकर। वो जुक्योंग को भी कंसोल करती है और हम देखते हैं कि एक बार तो वो उसे एक प्लास्टिक सर्जन के पास भी ले जाती है ताकि सर्जरी करके उसको और भी सुंदर बना पाए। जूनो पूरे क्लास को समझाता है कि बुलिंग करना बहुत ही एक ख़राब चीज़ है और एटलीस्ट उनको जुक्योंग को सपोर्ट करना चाहिए। जुक्योंग सुहो से मिलती है और उसे माफ़ी मांगती है अपने बिहेवियर के लिए और दोनों में फिर से सुलह हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सुहो के डैड जो है वो अब्रॉड चले जाते हैं। जाने से पहले वो सुहो से बात करके जाते हैं। नेक्स्ट डे जुक्योंग बिना मेकअप के स्कूल जाती है और उसके क्लासमेट्स और फ्रेंड्स उसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। जुक्योंग सभी को बोल देती है कि वो और सुहो जो है वो डेट कर रहे हैं। मीनवाइल ये भी हम देखते हैं कि जो अनोनिमस बोर्ड है वहाँ से जुग्योंग का वीडियो ऑलरेडी हट चुका है, बट उसकी जगह एक नया पोस्ट दिखता है वहाँ पर, जहाँ ये मेंशन्ड है कि ये सारा कुछ सूजिन ने किया है क्योंकि वो सुहो को पसंद करती थी और सुहो जो है वो जुक्योंग को डेट कर रहा था। सभी स्टूडेंट्स सूजिन के बारे में बहुत ही भला बुरा बोलने लगते हैं। सूजिन स्कूल से भाग जाती है। जाने के समय जुक्योंग उसे मिलती है और उसे बोलती है कि वो उसे एक और अपॉर्चुनिटी देना चाहती है, बट सूजिन उसे रिफ्यूज़ करके चली जाती है वहाँ से। इसके बाद हम ये देखते हैं कि जुग्योंग मेकअप एकेडमी का जो टेस्ट है उसमें पास हो जाती है और जुग्योंग और सुहो एक ट्रिप में जाते हैं। सुहो को पता चलता है कि उसके डैड जो है वो बहुत बीमार है, इसीलिए सुहो जो है वो अब्रॉड चला जाता है अपने डैड को देखने के लिए। सुहो के डैड का सेरेब्रल हेमरेज का सर्जरी होता है, बट उसके बाद भी उनका जो कंडीशन है वो ज़्यादा इम्प्रूव नहीं होता है, इसीलिए सुहो वापस कोरिया नहीं आ पाता है। एक दिन सुहो जुग्योंग को फ़ोन करता है और फ़ोन पे ही ब्रेकअप कर लेता है। सुजिन भी हम देखते हैं स्कूल से ड्रॉप आउट कर लेती है। कुछ साल बाद हम देखते हैं कि जुक्योंग जो है वो एक मेकअप आर्टिस्ट बन चुकी है। सोजुन भी एज अ सिंगर अपना डेब्यू करने वाला है, बट सोजुन अभी भी जुक्योंग को काफ़ी पसंद करता है और उसे बोलता है कि वो उसके साथ तीन डेट्स पर जाना चाहता है। मीनवाइल एक दिन जुक्योंग सुहो को नामसन टावर में देख लेती है।
सुहो उसे बोलता है कि वो जुक्योंग को काफ़ी मिस किया है। जुक्योंग ये सुनकर वहाँ से भाग जाती है। बट मिडवे उसकी तबीयत ख़राब हो जाने के कारण सुहो उसे हॉस्पिटल ले जाता है। जुग्योंग हॉस्पिटल से भी भाग जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि सुहो बार बार जुग्योंग को मिलने की कोशिश करता है, बट जुग्योंग उसे देखकर भाग जाती है। बट फाइनली सोजुन उनका पैचअप करवाता है, क्योंकि वो जानता था कि जुग्योंग और सुहो अभी भी एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे। बट सोजुन खुद बहुत हर्ट हो जाता है। जुग्योंग एक दिन एक्सीडेंटली सूजन से भी मिलती है और सूजन उसे माफ़ी मांग लेती है। दोनों में फिर से फ्रेंडशिप हो जाती है। फाइनल एपिसोड में हम देखते हैं कि जूनो और हीक्योंग की शादी हो रही है। जूक्योंग के जो सभी स्कूल फ्रेंड्स हैं, वो शादी अटेंड कर रहे हैं और सभी बहुत ही खुश लग रहे हैं। सुहो सोजुन को बोलता है कि वो म्यूज़िक लेकर पढ़ाई करेगा ताकि वो स्क्रैच से सब कुछ सीख पाए। फाइनली सोजुन अपना डेब्यू करता है। डेब्यू में वो सेयॉन का एक गाना गाता है, जिसका म्यूज़िक जो है वो सुहो ने कंपोज किया था। सुहो और सोजुन दोनों रोने लगते हैं और उन्हें सेयॉन की याद आ जाती है। फाइनली हम देखते हैं कि जुक्योंग और सुहो दोनों प्रिंस कॉमिक्स में बैठकर एक हॉरर कॉमिक एक साथ पढ़ रहे हैं। ये ड्रामा मेरे फेवरेट ड्रामाज में से एक है। मून गायोंग मुझे जुग्योंग के कैरेक्टर में बहुत ही परफेक्ट लगी। ड्रामा में काफ़ी फ़नी मोमेंट्स हैं, स्पेशली जब सुहो और सोजन दोनों हॉस्पिटलाइज होते हैं उस टाइम पर। ये ड्रामा आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स, अमेज़ॉन प्राइम वीडियो या राकुटेन विकी ऐप पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को प्लीज़ SCRIBE करना ना भूलें। कमेंट करके अपना फीडबैक जो है वो शेयर कीजिए। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर।